क्या आप जानते हैं कि AQI जो है क्या होता है और इसको जानना जो है हमारे लिए जरूरी क्यों है? अगर आप पहले से जानते हैं तो अच्छा बात है, लेकिन उसके बावजूद भी जो है आप इस वीडियो को देखिए, चूंकि इसमें जो है AQI के बारे में जो है बहुत कुछ जो है अलग तरीका से हम बताने वाले हैं। और अगर आप पहले से नहीं जानते हैं कि AQI जो है क्या होता है, तब भी जो है इस वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि हमारे दैनिक जीवन में जो है AQI का जो है बहुत ही बड़ा रोल होता है। इसी वजह से जो है इस वीडियो का हमने टाइटल दिया हुआ कि AQI को जो है जानना जरूरी क्यों है। और इस वीडियो में जो है AQI के बारे में जो है A to Z information आपको हम देंगे और काफी सिंपल तरीका से एक्सप्लेन करेंगे कि आपको कहीं से कोई दिक्कत ना हो। तो इसमें सबसे पहले हम बताएंगे कि AQI जो होता है इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ये जो है कैसे काम करता है, AQI हमको जानना क्यों जरूरी है। जैसे आप बार बार न्यूज वगैरह में देखते होंगे कि अलग अलग शहर का जो है AQI जो है दिखाया जाता है कि इस शहर का जो है AQI इतना है, साथ ही साथ कितना AQI जो है हमारे लिए यूजफुल है और कितना AQI जो है हमारे लिए हार्मफुल है। AQI के जो है बढ़ जाने से जो है हम कौन कौन बीमारी से जो है ग्रसित हो सकते हैं। यानी कुल मिलाकर के ऐसा जानिए कि AQI के बारे में जो है A to Z information जो है आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जानने का प्रयास करेंगे कि जो AQI होता है, ये AQI जो है शॉर्ट फॉर्म है, तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है एयर क्वालिटी इंडेक्स। यहां से ही जो है आपको पता चल रहा होगा कि एयर क्वालिटी इंडेक्स यानी हवा का जो क्वालिटी होता है, जो गुण होता है, उसके बारे में जो है हम लोग जो मापते हैं, जो उसका चर्चा करते हैं, वही जो है AQI कहलाता है। यानी AQI का सीधा सा मतलब है कि एयर के क्वालिटी का क्या करता है, तो मेजरमेंट करता है। अब एयर के क्वालिटी का कैसे मेजरमेंट करता है, तो इस मेजरमेंट को करने के लिए जो है लगभग जीरो से लेकर के जो है 500 तक का डाटा है। इसी बेसिस पे जो है AQI का पता किया जाता है कि कहाँ पे जो है AQI कैसा है और कौन हमारे लिए कितना यूजफुल है। अब देखिए यहाँ पे हम जानते हैं कि what is AQI, यानी AQI होता क्या है। तो ये चीज तो आपको अब हम अभी ही बताएं कि AQI का मतलब हुआ कि एयर क्वालिटी इंडेक्स, यानी एक तरीका से एयर के जो हवा का जो गुणवत्ता बताता है वही जो है क्या कहलाता है, तो AQI कहलाता है। अब आगे बढ़ते हैं तो यहां से हम जानते हैं कि how it works, यानी AQI जो है काम कैसे करता है। तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि मान लेते हैं कि हमारे पास एक रूम है, इस रूम में अभी हम वीडियो बना रहे हैं। अब इस रूम का हमको AQI जानना है कि इसका AQI क्या है, तो उसके लिए जो है हमको एक डिवाइस का यूज करना पड़ेगा। हो सकता है कि हम जो है एक बड़े से हॉल में उस हॉल का AQI जानना, तो वहां पे भी डिवाइस का यूज करना पड़ेगा। तो आजकल क्या होता है कि जो बड़े बड़े लेवल के जो शहर है ना, वहां पे जो है सभी शहर का जो है AQI test किया जाता है।
और AQI test करके जो है बड़े बड़े डिवाइस पर डिस्प्ले किया जाता है कि आज का करंट जो है इस शहर का AQI क्या है। आप देखेंगे कि न्यूज में भी दिखाया जाता है, पेपर में भी आता है, आप नेट पे भी सर्च करेंगे कि हमारे शहर का जो है AQI क्या है, तो वहां पे जो है AQI आपको दिखाया जाएगा। अब AQI दिखाने के लिए जो है डिवाइस का भी जरूरत पड़ता है। जैसे कि मान लेते हैं कि कुछ इस तरीके का डिवाइस रहता है और भी अलग अलग शेप में डिवाइस वगैरह मिल जाता है। इस डिवाइस को आप चाहते हैं तो नॉर्मली आप खरीद भी सकते हैं और खरीद करके जो है आप जहां पे रहते हैं वहां के जो है AQI का मेजरमेंट कर सकते हैं। AQI का, का होता क्या है कि इसका डाटा आपको शुरू में ही बता दिए कि जीरो से लेकर के जो है लगभग 500 तक का ये डाटा जो है मेजर करता है। अब जैसे मान लेते हैं कि आपके रूम का हम अभी ये भी बताएंगे कि AQI का कितना लेवल है और कौन हमारे लिए कितना यूजफुल है और कौन जो है हार्मफुल है, सब कुछ बताने वाले हैं। अगर मान लेते हैं कि आपको लगता है कि नहीं आपके यहाँ का जो है आप जिस रूम में रह रहे हैं वहाँ का AQI level जो है काफ़ी हाई है और वो जो है आपके लिए हार्मफुल है, तब आप जो है एयर प्यूरीफायर का यूज कर सकते हैं। आप जिस रूम में रहते हैं वहाँ पे एयर प्यूरीफायर लगा करके जो है वहाँ के AQI को जो है बेहतर बना सकते हैं। बाकी अभी विशेष बताएंगे बहुत सारा चीज़ इसके बारे में। आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि सिक्स कैटेगरीज ऑफ AQI, यानी AQI को जो है टोटल छह भाग में बांटा गया है कि कौन जो है हमारे लिए बेहतर है और कौन जो है हमारे लिए बेहतर नहीं है। तो देखिए उसका सबसे पहला भाग है फिफ्टी। फिफ्टी का मतलब हुआ कि अगर AQI का लेवल जो है जीरो से लेकर के फिफ्टी तक है, अगर आपके शहर का जो है AQI यानी एयर क्वालिटी इंडेक्स अगर डिवाइस से चेक करते हैं और वो डाटा जो है जीरो से लेकर के फिफ्टी तक आता है, मतलब समझिए वेरी गुड है, यानी वो डाटा जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, आप वहाँ आराम से रह सकते हैं, आपको कहीं से कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। अगर मान लेते हैं कि डाटा जो है फिफ्टी से लेकर के हंड्रेड तक जाता है, डाटा जो है फिफ्टी से लेकर कहाँ तक जाता है हंड्रेड तक, तो भी जो है बेहतर माना जाएगा, लेकिन इससे थोड़ा कम बेहतर होगा। अगर डाटा जो है समझिए कि हंड्रेड को क्रॉस करता है और टू हंड्रेड तक जाता है, यानी हंड्रेड को पार करता है और मैक्सिमम कहाँ तक जाता है तो टू हंड्रेड तक जाता है, तो ये एक काम चलाऊ माना जाएगा, फेयर है। फेयर का मतलब काम चल सकता है, उतना ज़्यादा आपके लिए सेफ नहीं है, लेकिन उतना ज़्यादा जो है हार्मफुल भी नहीं है। अगर डाटा जो है दो सौ को पार करता है और तीन सौ तक रहता है, दो सौ को पार करता है और तीन सौ तक रहता है, तब थोड़ा सोचने वाला बात है, उस सिचुएशन में जो है आपको मास्क वगैरह का यूज करना पड़ेगा, समझ रहे ना। अब डाटा तीन सौ को पार कर रहा है और चार सौ तक है, डाटा जो है तीन सौ को पार किया और मैक्सिमम चार सौ तक है, तो ये जो है वेरी पुअर में आता है, यानी ये जो है आपके लिए कहीं ना कहीं खतरे का संकेत है, यानी यहाँ पे रहना जो है आपके लिए बीमारियों को एक तरीके से दावत देने जैसा है। अगर AQI का लेवल जो है चार सौ को पार कर रहा और मैक्सिमम जो है पाँच सौ तक जा रहा, तो उस समय जो है ये डाटा जो है हजार्डस है। हजार्डस का मतलब हुआ कि ये जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है, उस जगह पे जो है जरा सा भी रहना जो है हमारे सेहत के लिए जो है सही नहीं होगा। तो कुल मिलाकर के AQI को छह लेवल में बांटे हैं। पहला डाटा जो है जीरो टू फिफ्टी को इंडिकेट किया, अगला फिफ्टी टू हंड्रेड को इंडिकेट किया, फिर हंड्रेड टू टू हंड्रेड, फिर two hundred to three hundred, three hundred to four hundred, four hundred to five hundred, maximum data जो है फाइव हंड्रेड तक हो सकता है। अब ये भी नहीं कहेंगे, फ्यूचर में हो सकता है कि डाटा इससे ज्यादा भी हो जाए। अब होता क्या है कि हमारा एयर जो है पोल्यूट क्यों होता है, इसके पीछे क्या रीजन होता है? तो इसके पीछे रीजन होता है कि जब हम लोग जो है एयर होता है ना, उस एयर में जैसे मान लेते हैं कि आप किसी शहर में रह रहे हैं तो वहां पे जो है रोड वगैरह का सही से सफाई नहीं हो रहा, गाड़ियां आ रही है जा रही है, तो उसका जितना भी डस्ट वगैरह होता है ना, ये सब जा करके एयर में जो है डस्ट पार्टिकल्स वगैरह मिल जाता है। फिर ये भी होता है कि उस शहर में जो है बड़े बड़े गाड़ियां वगैरह चल रही है, उससे जो carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur dioxide, ये सब जो भी हार्मफुल गैस वगैरह निकल रहा, उसमें जो पार्टिकल सब रहता है, जो पोल्यूटेंट सब बोलते हैं, वो सब जाकर के एयर में मिलता है, जो एयर को पोल्यूट करने का काम करता है। बड़े बड़े लेवल का जो इंडस्ट्री वगैरह चलता है, उस इंडस्ट्री से जो पोल्यूटेंट्स निकलता है वो भी एयर को पोल्यूट करता है। तो कुछ कुल मिलाकर के ये सब जो है एयर में मिल जाता है, जिसके वजह से जो है एयर का AQI level जो है बढ़ जाता है। और एयर का AQI level बढ़ने का मतलब जो है खतरे का संकेत है। जितना AQI level कम रहेगा उतना हमारे लिए बेहतर है, और जितना AQI का लेवल बढ़ेगा उतना जो है हमारे लिए क्या है, खतरा है। तो आमतौर पे होता क्या है कि जब जो है बारिश वगैरह का समय आता है, जब बरसात ज्यादा होती है, तो उस समय जो है एयर में जितना भी डस्ट पार्टिकल होता है, जो भी हार्मफुल जो है पार्टिकल सब होता है, वो सब बारिश के साथ जो है नीचे आकर के चिपक जाता है, जिसके वजह से हवा का क्वालिटी अच्छा हो जाता है। लेकिन बहुत सारे केस में क्या होता है कि जैसे आजकल बड़े बड़े जो सिटी है जहाँ पे जो है गाड़ियाँ एकदम अनगिनत चल रही है, बहुत सारे इंडस्ट्री है, सर सफाई पे उतना ध्यान नहीं दिया जा रहा, उस सिचुएशन में जो है AQI level बढ़ते जा रहा है। और आज हमारे देश में कुछ तो ऐसे जगह हो गए जहां पे AQI जो है तीन सौ भी प्लस जा रहा है, नहीं चार सौ तक AQI जा रहा, हो सकता है उससे बढ़ भी जाए। तो वो जगह जो है हमारे लिए रहना एकदम जो है खतरनाक है, समझ रहे ना। बाकी आपको हम बता रहे हैं कि AQI के बढ़ने के वजह से जो है क्या क्या बीमारियां हो सकती है, इसीलिए यहाँ पे हमने हेडिंग किया हुआ कि harmful effects of air pollution. तो यहाँ पे देखिए कि एयर पोल्यूशन अगर बढ़ता है, यानी आपके शहर में जहां भी आप रहते हैं अगर वहां का AQI level जो है काफी ज्यादा है, तो उस सिचुएशन में जो है आपके आंख में जो है प्रॉब्लम हो सकता है, आईज में, फिर आपके ब्रेन में भी जो है प्रॉब्लम हो सकता है, आपके लंग्स में प्रॉब्लम हो सकता है। जैसे होता है ना कि हम लोग बोलते हैं कि जो आदमी सिगरेट पीता है उसका लंग्स जल्दी खराब होता है, लेकिन अगर आपके शहर का AQI level ज्यादा है तो उस सिचुएशन में आप सिगरेट नहीं पी रहे हैं, उसके बावजूद भी जो है आपका लंग्स जो है खराब हो सकता है, डैमेज हो सकता है। साथ ही साथ आपके हार्ट को लेकर के भी जो है प्रॉब्लम हो सकता है, स्टोमिक यानी पेट से रिलेटेड आपको तरह तरह का बीमारी हो सकता है, लीवर का प्रॉब्लम हो सकता है, बोन यानी हड्डी का जो जोड़ होता है वहां पे प्रॉब्लम हो सकता है। और रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन का मतलब क्या होता है कि जो नए मतलब कि नए जो बेबी का बर्न होता है उसमें भी जो है आपको दिक्कत आ सकता है। तो कुल मिलाकर के ये समझिए कि AQI के बढ़ जाने से जो है हमको कहीं से जो है कोई फ़ायदा नहीं है, सिर्फ जो है घटा ही घटा है। और आज के दौर में जो है AQI काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, इसको लेकर के कहीं ना कहीं सरकार को सचेत होना चाहिए कि कैसे जो है इन्वायरमेंट का हम लोग बचा सकते हैं। और साथ ही साथ सरकार को तो होना ही चाहिए, लोग को भी होना चाहिए, ताकि AQI level जो है डाउन रहे, 100 तक रहे तो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। 200 के आसपास में भी रहे तो हम लोग मास्क वगैरह लगा करके काम कर सकते हैं। अब बहुत सारे लोग क्या है कि जिनके पास अच्छा खासा पैसा है, वे लोग क्या करते हैं कि AQI को भी खरीद कर रखते हैं, डिवाइस को, इसे चेक करते रहते हैं कि उनके आसपास का जो है AQI क्या है। अगर उनको लगता है ज़्यादा है तो फिर उसके लिए एयर प्यूरीफायर खरीद रहते हैं, जिस रूम में रहते हैं वहाँ एयर प्यूरीफायर लगा देते हैं। लेकिन एयर प्यूरीफायर क्या करता है कि एक लिमिटेड एरिया के एयर को ही साफ कर सकता है। अब ऐसा नहीं है कि जैसे मान लेते हैं एसी के बारे में बात करते हैं तो एसी का कॉन्सेप्ट क्या है कि एक रूम जो है उसको आप ठंडा कर सकते हैं। अगर मान लेते हैं एसी ज़्यादा पावर का है तो एक बड़े रूम को ठंडा कर सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं ना कि हम ओपन इन्वायरमेंट में एसी को लगा देते पूरा इन्वायरमेंट ही ठंडा हो जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो वैसे ही एयर प्यूरीफायर का कंसेप्ट है कि इसका भी एक लिमिटेड एरिया है, उस एरिया को जो है ये कहीं ना कहीं जो है प्यूरीफाई कर सकता है, उसको जो है शुद्ध कर सकता है, पूरे एरिया को नहीं कर सकता। और बाकी अगर आप मार्केट में निकलते हैं तो वहाँ एयर प्यूरीफायर थोड़ा ही ना लेके घूमते रहिएगा, घूमिएगा तो भी फायदा नहीं होने वाला। इसलिए कुल मिलाकर के देखा जाए तो इन्वायरमेंट को जो है नीट एंड क्लीन रखना हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। बाकी अब हमको लगता है कि AQI के बारे में जो है आपको सारा चीज़ समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके एक बार जरूर बताइए। मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो के साथ। Thank you.